नमस्कार, जय मिथिला, जय बिहार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो C नाम वालों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे किन्हीं का नाम चंदन होगा, किन्हीं का चांदनी होगा, या फिर इसके अलावा ऐसे बहुत लोग होंगे जिनका नाम सी अक्षर से शुरू होता होगा। तो इनका जो आने वाला वर्ष है यानी कि 2023, इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा, इनको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, और भी बहुत बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का एक अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी सुनिएगा और आजमाइएगा, तो आपका जो आने वाला वक्त है वो बदल जाएगा और आपके पक्ष में होगा। तो वीडियो को सुनिएगा बड़े ही ध्यान से। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में, क्योंकि स्वास्थ्य ही मूल पूंजी होता है। अगर आप स्वस्थ हैं फिर सब कुछ है, और अगर स्वस्थ नहीं है तो सब कुछ बेकार है। मित्रों, आने वाले वर्ष में अगर आपके सेहत की बात करें तो स्वास्थ्य आपका बहुत ज़्यादा कमज़ोर रहेगा। 2023 में आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा, क्योंकि आपके राशि में राहु देवता रहेंगे, कुंडली के सातवें घर में केतु रहेंगे, दूसरे घर में मंगल देवता वक्री होंगे, दसवें घर में शनिदेव और शुक्र की युति होगी और बारहवें घर में बृहस्पति होंगे। और ये सभी ग्रह जो हैं वो आपके पक्ष में, आपके स्वास्थ्य के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं होंगे। इन ग्रहों के कारण आपका जो सेहत है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खराब होगा। 2023 में जनवरी के महीने से लेकर अगस्त के महीने तक आपको अपने सेहत का ध्यान हमेशा रखना होगा। आने वाले वर्ष में अगर आपके सेहत में कोई भी परेशानी हो तो उन परेशानियों को आप अनदेखा नहीं कीजिएगा, इग्नोर नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर परेशानी छोटी भी होगी और अगर आप उसको इग्नोर कर देते हैं तो परेशानी बड़ी हो जाएगी और फिर समस्या का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। अगस्त के बाद का समय जो है वो आपके स्वास्थ्य के लिए मिला जुला कर ठीक रहेगा, लेकिन अगस्त के महीने तक आपको बुखार परेशान कर सकता है, टाइफाइड परेशान कर सकता है, या कोई वायरस हो जो आपको तंग कर सकता है, जोड़ों में दर्द हो सकता है, आंख में परेशानी हो सकती है। तो ये छोटी मोटी बातें जो है सुनने में छोटी मोटी बातें हैं, परंतु जब हो जाएगी तो परेशानी बड़ी हो जाएगी और फिर समस्या जो है वो आपके कंट्रोल से कहीं ना कहीं बाहर हो जाएगा। तो आने वाले वर्ष में सेहत का ध्यान आपको रखना होगा। मित्रों, आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो नशा पान करते होंगे, धूम्रपान करते होंगे, शराब का सेवन करते होंगे। तो आने वाले वर्ष में नशा पान को आपको छोड़ना होगा, क्योंकि आपके फेफड़ों में संक्रमण की संभावना बहुत ज़्यादा है। आने वाले वर्ष में अगर आप नशा पान को नहीं छोड़ते हैं तो फेफड़ा में संक्रमण हो जाएगा और परेशानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, जो आपके कंट्रोल में आने की तो बात ही नहीं होगी। जब परेशानी फेफड़ा में हो जाए तो कितना दिक्कत होता है, इसको आप समझिएगा।
मित्रों, 2023 में आपको जो बाहर का भोजन है वो भी एकदम कम से कम करना है। बाहरी भोजन को आप एकदम साइड कर दें और जो पारिवारिक भोजन हो, जो सादा भोजन हो, आप वही करें। यह आपके स्वास्थ्य को मजबूत करने में आपकी सहायता बहुत ज़्यादा करने वाला है। आने वाले वर्ष में आप तैलीय पदार्थों का सेवन भी एकदम कम से कम कीजिएगा, यह आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। 2023 में जिस काम को करने से आपको खुशी मिले, जिस काम को करने से आपको मानसिक शांति मिले, तो आप ऐसे काम को करने का प्रयास कीजिएगा और तनाव लेने से आप बचिएगा, क्योंकि आने वाले वर्ष में अगर आप तनाव लेते हैं, आपकी मानसिक शांति भंग हो जाती है, तो आपका जो सेहत है, जो आपका स्वास्थ्य है, वो आपके कंट्रोल से बाहर हो जाएगा और परेशानी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इसके बाद बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। आने वाले वर्ष में आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ में आपका संबंध कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा मजबूत और रोमांचक होगा। 2023 में आपको अपने प्रेम जीवन में ईमानदार होना होगा, वफादार होना होगा और जो आपके जीवन साथी हैं उनके साथ में कोई भी छल कपट आप नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर आप उनके साथ में कोई धोखाधड़ी करते हैं, कोई छल कपट करते हैं, तो आपका प्रेम संबंध कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा और उसके जिम्मेदार फिर आप स्वयं होंगे। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो आने वाले वर्ष में प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तो आपका जो प्रेम संबंध है उसको प्रेम जीवन की ओर से दाम्पत्य जीवन की ओर ले जाने में आपका समय, आपका सपोर्ट अवश्य करेगा। आने वाले वक्त में आपको ऐसा अवसर मिलेगा कि अपने प्रेम संबंध को आप दाम्पत्य जीवन की ओर ले जाएं। परंतु 2023 में राहु केतु के कारण आपका प्रेम संबंध कहीं ना कहीं कमजोर होगा। आप दोनों के मन में एक दूसरे के प्रति कहीं ना कहीं शंका उत्पन्न हो जाएगा। आप लोग शक करना शुरू कर देंगे, जो कि आपके संबंध को कमजोर बनाने में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। मित्रों, आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो अब तक सिंगल होंगे और आने वाले वर्ष में अगर आप प्रेम जीवन की शुरुआत करना चाहते हैं तो अप्रैल के महीने से लेकर अगस्त के महीने तक आपके प्रेम जीवन की शुरुआत हो सकती है। इन 3-4 महीनों में आपका जो समय है वो कहीं ना कहीं बेहतर होगा और आपके प्रेम जीवन की शुरुआत कहीं ना कहीं हो जाएगी। परंतु आप में से जो भी लोग प्रेम विवाह करते हैं तो अपने परिवार वालों की सहमति से ही आप ऐसा कीजिएगा। अगर परिवार वालों को छोड़कर आप शादी करते हैं तो आपका संबंध कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा और आपका जो आने वाला वक्त है वो भी आपका साथ बिल्कुल भी नहीं देगा। तो इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए।
मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके कैरियर के बारे में। तो कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। आने वाले वक्त में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपको जो परिणाम मिलेगा वो आपके पक्ष में होगा। 2023 में आपके कैरियर के क्षेत्र में आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी, आपके भाग्य का सपोर्ट, समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं और आने वाले वक्त में आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके नौकरी के दृष्टिकोण से आपके पक्ष में रहेगा। 2023 में आपकी तरक्की होगी, आपका जो पद है उसमें बढ़ोतरी की संभावना बहुत ज़्यादा है, आपकी जो सैलरी होगी उसके बढ़ने की संभावना भी बहुत ज़्यादा है। परंतु साल के मध्य में, मध्य के 3-4 महीनों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मई के महीने के बाद आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके सीनियर या आपके सहकर्मी, यहाँ तक कि आपके बॉस के साथ भी आपका संबंध कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कमज़ोर हो जाएगा, जो कि आपकी नौकरी के क्षेत्र में आपको परेशान कर सकता है। तो अपने बॉस, सीनियर या सहकर्मी, इन सभी के साथ अपने संबंध को मजबूत करने का प्रयास आपको करना चाहिए। वैसे मई जून के महीने तक इन सभी का सपोर्ट आपको मिलेगा और लगभग सब कुछ अगर बेहतर रहा तो इन सभी के सपोर्ट से आपको आगे बढ़ने का मौका भी बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो अब तक बेरोजगार होंगे और आने वाले वर्ष में अगर आप नौकरी करना चाहते हैं तो नौकरी की तलाश आपको अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि आने वाले वर्ष में आपकी नौकरी लगेगी और बहुत अच्छे जगह पर लगेगी, जहां से आपका समय बदल जाएगा और आपका जो आने वाला वर्ष होगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। परंतु 2023 में आपको जो भी कामकाज दिया जाए तो उस काम को करने में आप लापरवाही नहीं कीजिएगा, काम चोरी नहीं कीजिएगा। अपने अंदर से आपको आलस को दूर कर देना है और अपने कामकाज के माध्यम से जो आपके साथ काम करते होंगे उन सभी को खुश कर देना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो तरक्की आपकी भी बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, इसके बाद है आपका व्यापार, आपका कामकाज। तो व्यापार के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके लिए ज़बरदस्त होगा। आने वाले वर्ष में व्यापार के क्षेत्र में आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी और आपके घर के सभी लोग या जो आपके साथ काम करते होंगे उन सभी को आपके ऊपर में गर्व होगा। परंतु आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो पार्टनरशिप में काम करते होंगे, साझेदारी में काम करते होंगे, तो 2023 में पार्टनरशिप में काम करने वाले लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, आपके जो पार्टनर हैं आपको उनका साथ देना चाहिए और उनका सपोर्ट भी जो है वो आपको एकदम प्रेम से, एकदम शांत मन से लेना होगा, क्योंकि अगर आप उनका साथ नहीं देते हैं या वो आपका साथ नहीं देते हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो कामकाज है वो डैमेज हो जाएगा और फिर तरक्की करने में आपको परेशानी बहुत ज़्यादा होगी। परंतु अप्रैल के महीने के बाद आपका जो वक्त है वो बदल जाएगा और आपका कामकाज कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा विकास करेगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग आने वाले वर्ष में किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को शुरू करने के दृष्टिकोण से आपका समय आपके पक्ष में रहेगा। आने वाले वर्ष में अगर आप किसी भी नए काम की शुरुआत करते हैं तो आपकी उन्नति, आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। परंतु नए काम को शुरू करने से पहले आपको जो भी काम शुरू करना हो उसके बारे में सारी बातों को पता कर लीजिएगा। उस काम के जो अनुभवी लोग हों उनसे आप संपर्क कीजिएगा और उनके विचार को, उनके मशवरा को आप महत्व दीजिएगा। अगर आप ऐसा करते हैं, सभी लोगों की बातों को अगर आप सुनते हैं और महत्व देते हैं तो आने वाले वक्त में आपकी तरक्की कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा होगी। तो यही था आपके आने वाले वर्ष का राशिफल। इसके बाद जानते हैं कि आने वाले वर्ष में आपको उपाय क्या करना चाहिए। आने वाले वर्ष में आपको हर मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा करनी है। अपने पूजा पाठ से आपको हनुमान जी को खुश करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपका जो आने वाला वक्त है वो बदल जाएगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, साथ में Yt Mishra को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।